रोहित और विराट को खिलाओ T20 वर्ल्ड कप की ट्रॉफी घर ले जाओ। T20 वर्ल्ड कप के शेड्यूल और फिक्सचर का ऐलान कर दिया गया है। कब कब, कहां कहां और किन किन टीमों से Team India भिड़ने वाली है, ये सारी चीज़ें पता चल चुकी हैं। लेकिन एक चीज़ जिसका पता अभी तक नहीं चला है वो है रोहित शर्मा और Virat Kohli T20 world cup में खेलेंगे या फिर नहीं, इस चीज़ का पता अभी तक नहीं चल पाया है। खबरें ऐसी आ रही है कि रोहित शर्मा को T20 वर्ल्ड कप की कप्तानी सौंपी जा सकती है, लेकिन Virat Kohli T20 world cup का हिस्सा होंगे या फिर नहीं, इस बात पर अभी संशय बना हुआ है। आपको बता दें कि भारत के एक पूर्व क्रिकेटर है इरफान पठान, उन्होंने रोहित शर्मा और Virat Kohli पे एक बहुत बड़ा बयान दिया है। उन्होंने बोला है कि भारत को रोहित शर्मा और Virat Kohli की ज़रूरत T20 वर्ल्ड कप में ज़रूर पड़ने वाली है। चलिए इस वीडियो में बताते हैं कि इरफान पठान ने क्या कुछ कहा है अपने बयान में रोहित शर्मा और Virat Kohli को लेकर। मैं T20 विश्व कप के दौरान कोहली को मैदान पर देखना चाहूँगा। अगर हम दो साल पहले की बात करें तो वो अपने बेस्ट फॉर्म में नहीं थे, लेकिन उनका पिछला आईपीएल सीजन बेहतरीन रहा है। T20 में भी अच्छा परफॉर्म किया है। अगर आप वेस्टइंडीज़ और यूएसए जैसे अनजान मैदानों पर उतरेंगे तो वहां अनुभव की ज़रूरत होगी। ऐसे स्थिति में आपको कोहली और रोहित शर्मा जैसे खिलाड़ियों की ज़रूरत पड़ेगी। इरफान पठान ने अपने बयान में बोला है कि दीजिए आप यंगस्टर को भर भर के मौका दीजिए, लेकिन रोहित शर्मा और Virat Kohli के पास जो एक्सपीरियंस है वो किसी भी प्लेयर्स के पास अभी तक नहीं है। और अगर आप वेस्टइंडीज़ और यूएसए जैसे बाहरी मैदानों पर खेलने की कोशिश करेंगे तो वहाँ पे अगर सिर्फ यंगस्टर को लेकर जाएंगे तो मुंह की आपको खानी पड़ेगी। इसलिए वहाँ पे रोहित शर्मा और Virat Kohli का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको बता दें कि बहुत ज़्यादा बस बन रहा है, बहुत ज़्यादा हाइप क्रिएट की जा रही है कि आखिर रोहित शर्मा और Virat Kohli को मौका मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा T20 वर्ल्ड कप में, क्योंकि देखा जाए तो रोहित शर्मा के T20 वर्ल्ड कप में आंकड़े इतने ज़्यादा अच्छे नहीं है, इतने इंप्रेसिव नहीं है, लेकिन Virat Kohli के आंकड़े बहुत बेहतरीन है। Virat Kohli दो साल से तीन साल से अपने अच्छे फॉर्म में नहीं थे, लेकिन उसके बाद जब से एशिया कप का जो T20 फॉर्मेट चल रहा था वहां पे अफगानिस्तान के खिलाफ सेंचुरी लगाई थी, उसके बाद से Virat Kohli ने न जाने कितनी सेंचुरीज लगा चुके हैं वो, और उसके बाद से पीछे पलट के Virat Kohli ने नहीं देखा। इसलिए ऐसा माना जा रहा है कि अगर आप रोहित शर्मा को मौका दे सकते हैं T20 वर्ल्ड कप में, उन्हें कप्तानी सौंप सकते हैं, तो फिर Virat Kohli को मौका क्यों नहीं दे सकते, क्योंकि वो आईपीएल में ही बहुत शानदार रहे हैं। उसके बाद से आप उनके T20 के आंकड़े भी देख लीजिए, वो भी बहुत अच्छे रहे, उनकी फॉर्म भी देख लीजिए, बहुत अच्छे रहे। किसी भी प्लेयर की सिलेक्शन किस बात के बेसिस पे होती है, उसके फॉर्म के बेसिस पे होते हैं, और Virat Kohli का करंट फॉर्म बहुत ही शानदार है, बहुत ही उम्दा है। अगर इसके बावजूद भी Virat Kohli का या फिर रोहित शर्मा का सिलेक्शन T20 वर्ल्ड कप में नहीं होता है तो ये बहुत ही ज़्यादा बुरी खबर होगी Virat Kohli के फैंस के लिए, रोहित शर्मा के फैंस के लिए। बाकी आपका इस पूरे मुद्दे पे क्या कहना है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं। और आपको क्या लगता है कि क्या रोहित शर्मा और Virat Kohli T20 world cup का हिस्सा होंगे या फिर नहीं, ये भी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं। और साथ ही साथ toofan sports को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।